हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम फेज़ सिम्प्लेक्स मेथड पर डिस्कस करेंगे, यानी कि ये हमारा phase method, two phase method क्या होता है और हम इसे किस टाइप से अप्लाई करते हैं। कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम लेकर के आए हैं जो कि हमारी मिनिमाइज में दे रखी है, और इस क्वेश्चन को हम इसलिए लेके आए इससे आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि कब हम Slack variable का यूज़ करेंगे, कि कब हम Surplus variable का यूज़ करेंगे, और जैसे कि कोई भी लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम मिनिमाइज दे रखी है तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, और एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें किस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को किस मेथड की हेल्प से सॉल्व करना है। यानी कि अभी हमने सिम्प्लेक्स मेथड पढ़ लिया है और आज हम Two Phase Method पढ़ेंगे और इस वीडियो में हम Big M method पर डिस्कस करेंगे। Big M method जो ये हमारे two phase method, two phase simplex method है, और ये जो हमारा Big M method है ये हमारा आर्टिफिशियल वेरिएबल टेक्निक्स का टॉपिक है। सो, हम कैसे पता लगाएंगे कि हमें किस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को किस मेथड की हेल्प से सॉल्व करना है। सो, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको ये क्लियर हो जाएगा कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमें किस क्वेश्चन को कौन से मेथड से सॉल्व करना है। तो सबसे पहले तो हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम तभी सॉल्व होगी जब हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो है वो मैक्सिमाइज हो जाएगा। तो इसे मैक्सिमाइज करने के लिए हम इसमें पूरे इसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे, या हम ये कह सकते हैं कि हम हम रिप्लेस कर देंगे z को, यानी कि जो हमारा जो हमारा z है उसको माइनस z से रिप्लेस कर देंगे और इसको इसकी जगह पे हम z dash लिख देंगे, या ये हमारा मैक्स में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा मैक्सिमाइज z dash, इसे हम मैक्सिमाइज z dash क्योंकि हम माइनस z की जगह पे हम z dash का यूज़ करेंगे, और ये यहाँ से हमारा हो जाएगा इक्वल में माइनस का fifteen upon two x one और प्लस का थ्री एक्स टू हो जाएगा। Then हमारी बात आती है सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट। हमारे सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट है, अब ये जो है हमारे वो greater R is equals to के साइन में दे रखे हैं। जब less R is equals to का साइन होता है तब हम यूज़ करते हैं Slack variable का, आर is equals to का साइन होता है तब हम यूज़ करते हैं Surplus variable का। सो, अब हमारा ये greater R is equals to है तो हम क्या करेंगे, Surplus variable का यूज़ करेंगे। और ये जो Surplus variable क्या होते हैं इन पे भी हमने पूरी डिटेल में वीडियो बनाई है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Surplus variable में क्या करते हैं, a constant has a sign greater or is equals to zero, then in order to make it an equality we have to subtract something positive to the left hand side to the constant. Constant में से हम समथिंग पॉजिटिव को सब्सट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ से हमने माइनस एस वन कर दिया, इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे जीरो एस वन कर देंगे और यहाँ पे हम कर देंगे माइनस का एस टू, तो इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे जीरो एस टू ऐड कर देंगे। बट इसको तो हम तभी सॉल्व कर सकते हैं यहाँ जब हमारी यहाँ पे वन जीरो जीरो वन जैसी इस टाइप की हमारी यानी कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो बनती है वो होनी चाहिए। तो इसके लिए यहाँ पे हम आर्टिफिशियल वेरिएबल ए वन का ऐड करेंगे और इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे ज़ीरो ए वन का यूज़ करेंगे। और इसी टाइप से यहाँ पर हम ए टू का यूज़ करेंगे, ए टू को ऐड करेंगे और इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे ज़ीरो ए टू ऐड कर देंगे और इक्वल में जो हमारा दे रखा था थ्री और टू वो हम पुट कर देंगे। हमने पूरे इसमें हमने Surplus variable का यूज़ करा है और जब हम Surplus variable का यूज़ करेंगे तब हम यहाँ पे आर्टिफिशियल वेरिएबल का यूज़ करेंगे और इनको जो हमारे Surplus variable है उन्हें हम अपने ऑब्जेक्टिव फंक्शन में भी ऐड करते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा zero S one plus zero S two और यहाँ पे जितने भी यूज़ होने वाले वेरिएबल होते हैं वो हमारे पॉजिटिव होने चाहिए, या टू ये हमारे सारे पॉजिटिव होने चाहिए। तो अब हमने ये तो कंप्लीट कर लिया है, Slack variable Surplus variable को इंट्रोड्यूस करा दिया। अब हम टेबल बना लेते हैं। सो नाउ अब हमने टेबल बना ली है। यहाँ पे जो भी हम लिखते हैं वो हमारा हमेशा कैपिटल में होता है और जब हम यहाँ लिखते हैं तो वो हमारा स्मॉल होता है। और यहाँ पे एक और चीज़ बनाते हैं, यहाँ पे सी जे, बट यहाँ पे हमेशा सी जे में हम ये जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन होती थी वो वाले उसके कॉफिशिएंट लिखते थे, बट इस बार इसे हम क्या करते हैं, इस वाली लाइन को हम पूरा जीरो जीरो पुट करते हैं। जब हम फेज सेकेंड सॉल्व करते हैं तब हम इनका यूज़ करते हैं, यानी कि जो ओरिजिनल वैल्यू है। और यहाँ पे ए वन ए टू को हम यहाँ पे माइनस वन माइनस वन लेते हैं, ये हमेशा कांस्टेंट रहेंगे। ये हम जब भी आर्टिफिशियल वेरिएबल का यूज़ करेंगे तो ये हमारे हमेशा माइनस वन ही रहेंगे। सो बेसिक वेरिएबल हमने बताए थे, बेसिक वेरिएबल वो होते हैं जिन्हें हम ऐड करते हैं। अब हमने आज Surplus variable ज़रूर यूज़ किए हैं, बट हमने ऐड तो आर्टिफिशियल वेरिएबल किए हैं, इन्हें तो हमने सब्सट्रैक्ट किया है। तो यहाँ पे हम आर्टिफिशियल वेरिएबल यानी ए वन और ए टू लिख लेंगे। तो ये ए वन और ए टू, ए वन और ए टू का कॉफिशिएंट जो है वो यहाँ से लिखेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस वन एंड ये हमारा हो जाएगा माइनस वन। एक्स बी में हम वही लिखते हैं जो हमने स्टार्टिंग में लिखा था थ्री और टू, तो यहाँ से थ्री और टू हो जाएगा। और फिर हम ये वाली लाइन और ये वाली लाइन इनके पूरे कॉफिशिएंट यहाँ पर लिख देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री माइनस वन। सो ये हमने वैल्यू सारी पुट कर दी है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम यहाँ पे एक चीज़ निकाल लेते हैं, जेड डैश निकाल लेते हैं। जेड डैश हमने बताया था C B into X B का सम होता है, तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का थ्री और माइनस का टू, माइनस का थ्री माइनस का टू हो जाएगा हमारा माइनस का फाइव। फिर हमें क्या करना होता है, यहाँ से हमें क्या करना होता है, डेल्टा निकालना होता है, जिसका फॉर्मूला होता है C B into X J minus C J. तो इसमें इसकी मल्टीप्लाई कराएंगे, इसमें इसकी मल्टीप्लाई कराएंगे, ऐड कराएंगे तो जाएगा यहाँ से माइनस का फोर, और जब जीरो को घटाएंगे तो वही रहेगा हमारा माइनस का फोर। यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus minus plus minus minus plus, तो यहाँ पे प्लस का टू हो जाएगा। यहाँ पे हमारा माइनस माइनस प्लस का वन और ये माइनस का वन, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे माइनस माइनस प्लस का वन और ये तो ज़ीरो है, फिर यहाँ से माइनस का वन ज़ीरो ज़ीरो और यह माइनस माइनस प्लस प्लस का वन। फिर यहाँ पे हमें वही करना होता है, मोस्ट नेगेटिव चूज़ करना होता है। मोस्ट नेगेटिव हमारा ये वाला है, तो यानी जो मिनिमम रेशियो मिलेगा वो हमें हो जाएगा X B is divided by X one.
तो एक्स बी ये है हमारा एक्स बी, यानी कि three is divided by three, तो यहाँ से जाएगा वन, फिर हो जाएगा two is divided by one, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा टू। मिनिमम रेशियो हमें जाहिर सी बात है एक लेना होगा, तो ये हमारा मिनिमम रेशियो हो गया, यानी कि जो हमारा की एलिमेंट है वो ये हो जाएगा। सो ये हमारा हो गया की एलिमेंट। अब यानी कि इसके अकॉर्डिंग की एलिमेंट के जस्ट सामने ए वन है, तो ए वन हमारा रिप्लेस हो जाएगा एक्स वन से, तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स वन और यहाँ पे रहेगा ए टू। एक्स वन का कॉफिशियंट यहाँ पे ज़ीरो ही रहेगा और ए ए टू का कॉफिशियंट वही माइनस का वन रहेगा। सो, हमें पहले ही पता था कि जिसे हम की एलिमेंट बनाते हैं उसके जस्ट नीचे ही है इस बार, तो उसे सारे ज़ीरो करने होते हैं, यानी इसे ज़ीरो और इसे ज़ीरो बनाना है, तो इस और इसे वन बनाना होता है, तो इसे वन बनाने के लिए इसे हम पूरी को थ्री से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा वन, और जितने भी ऑपरेशन लगेंगे वो सिर्फ इतने से लेके यहाँ तक लगेंगे, यानी सी बी में हमें कोई ऑपरेशन नहीं लगाना है। तो यहाँ पे हो जाएगा वन और यहाँ पे हो जाएगा माइनस का वन बाई थ्री, यहाँ पे हो जाएगा माइनस का वन बाई थ्री एंड यहाँ पे भी हो जाएगा माइनस का वन बाई थ्री, यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो। और हमें क्या करना है, इसे हमें ज़ीरो बनाना है, तो इसे ज़ीरो बनाने के लिए पहले तो हमें इसे थ्री से डिवाइड करना होगा, देन हमें इसे इसमें सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो थ्री से डिवाइड तो अभी हमने किया है, तो हम क्या करेंगे, इस पूरी लाइन को हम इसमें से घटा देंगे, तो टू में से वन जाएगा बचेगा वन, वन में से वन जाएगा बचेगा ज़ीरो, माइनस वन में प्लस का वन बाई थ्री जब यानी कि ऐड हो जाएगा तो बच जाएगा माइनस का टू बाई थ्री। अब यहाँ पे वन है, वन में माइनस का वन बाई थ्री करेंगे तो हो जाएगा प्लस का वन बाई थ्री, तो यहाँ से हो जाएगा हमारा फोर बाई थ्री। और जब यहाँ पे ज़ीरो में माइनस वन बाई थ्री करेंगे तो यहाँ पे वन बाई थ्री हो जाएगा और यहाँ पे तो माइनस का वन ही बचेगा। अब हम क्या कर लेंगे, अब हमें हाँ अब हमें इसे भी तो ज़ीरो बनाना है, इसे ज़ीरो बनाने के लिए पहले तो हमें इसे थ्री से डिवाइड करना है, देन हमें इसमें फोर से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर देना है। तो हम इसमें ही फोर से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो, और जब टू में हम करेंगे माइनस फोर बाई थ्री तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा टू बाई थ्री, और यहाँ पे हम ज़ीरो में माइनस का फोर बाई थ्री हो जाएगा, एंड यहाँ पे वन में माइनस का फोर बाई थ्री करेंगे तो यहाँ से हमारा हो जाएगा माइनस का वन बाई थ्री, और जब यहाँ पे वन है और यहाँ पे तो ज़ीरो है तो ज़ीरो से कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पे वन ही हमारा रह जाएगा। और यहाँ पे हम जेड जेड डैश निकाल लेते हैं जो कि हमारा ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो और minus one into minus one minus one रहेगा। फिर से हमें मोस्ट निगेटिव चूज़ करना है, यानी कि जो हमारा सबसे ज़्यादा निगेटिव है, तो यही है हमारा सबसे ज़्यादा निगेटिव, क्योंकि ये तो हमारा छोटा है तो इसी को हम ले लेते हैं। अब हम लेते हैं मिनिमम रेशियो, तो मिनिमम रेशियो हमारा हो जाएगा इस बार X B is divided by X three, यानी कि ये वाली लाइन एक्स थ्री। सो यहाँ से हमारा एक्स बी हमारा यहाँ पे है वन, और हाँ एक चीज़ का और ध्यान रखना, निगेटिव है यहाँ पे तो निगेटिव का रेशियो लिया नहीं जाता है, और यहाँ पे अब इसी का रेशियो लिया जाएगा इसके अकॉर्डिंग, तो यानी कि one is divided by four by three, तो इंटू में थ्री बाई फोर हो जाएगा, तो यही एक हमारा है। और यहाँ पे मैं क्या करना है, अब इस वाले में क्या करना होता है वन ज़ीरो, तो हमें यहाँ पे मिल गया है वन ज़ीरो, तो इसे तो हम कैंसिल कर देंगे, और ज़ीरो वन अभी हमें मिला नहीं है तो ज़ीरो वन हमारा ऐसे ही रहेगा। तो यानी कि जो की एलिमेंट इस बार हमें मिला है वो हमारा फोर बाय थ्री है, तो इसे हमें वन बनाना है और इसके जस्ट ऊपर नीचे हमें ज़ीरो बनाने हैं।
सो नाउ की एलिमेंट के अकॉर्डिंग जो इस बार रिप्लेस होगा वो हमारा हो जाएगा ए टू और रिप्लेस होगा एक्स थ्री की जगह। तो यहाँ पे एक्स वन रहेगा और यहाँ हो जाएगा एक्स थ्री, दोनों के कॉफिशिएंट जीरो जीरो रहते हैं। और आ, हमें क्या करना है, इस इसको हमें पहले तो वन बनाना है। इसे वन बनाने के लिए हम थ्री थ्री बाय फोर से इसमें मल्टीप्लाई करा दें तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री बाय फोर, फिर ये जीरो बचेगा। जब इसमें थ्री बाय फोर से होगी तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का वन बाई टू, यहाँ पे बच जाएगा वन, और यहाँ पे थ्री बाय फोर से होगी तो यहाँ पे बच जाएगा वन बाय फोर, और यहाँ पे हमारा बच जाएगा माइनस का three by four. So now क्या करना है, अब हमें इससे तो ज़ीरो बनाना है। इसे ज़ीरो बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इसे हम फोर से डिवाइड कर दे रहे हैं और सीधे सीधे इसमें ऐड कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे फोर से जैसे ही हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये तो वन बाई थ्री बचेगा, तो ये तो हमारा हो गया ज़ीरो। और इसे हम फोर से डिवाइड करेंगे यानी कि वन अपॉन ट्वेल्व और माइनस वन अपॉन थ्री में जब हम इसे ऐड करेंगे तो यहाँ से जाएगा माइनस का वन बाई फोर। और इसे हम करेंगे फोर से डिवाइड तो यहाँ पे ज़ीरो में माइनस का वन बाई फोर ऐड करेंगे तो यहाँ से माइनस का वन बाई फोर बचेगा। अब इधर आ जाते हैं, इसको तो फोर से वैसे भी ज़ीरो है, इसमें ऐड करेंगे तो वन ही हमारा रह जाएगा। माइनस के वन बाई थ्री में हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन बाई इसको फोर से करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा हमारा माइनस का वन बाई सिक्स, तो इसमें ऐड करेंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा माइनस का वन बाई टू। सो इसे हमने पूरा, हाँ इसे भी तो हमें करना है। सो नाउ जब हमें इसे वन, इसे हमें फोर से डिवाइड करके इसमें ऐड करेंगे तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा फाइव बाई फोर। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे जेड डैश जो होगा वो तो हमारा जीरो हो जाएगा क्लियरली एज क्लियर ही इस बार। और यहाँ पे इसे भी हमें ज़ीरो बनाना है तो क्या करते हैं, इसे हम डायरेक्ट इसमें ऐड कर देंगे तो ज़ीरो हो जाएगा। तो ज़ीरो में ज़ीरो ऐड करेंगे ज़ीरो, और ये minus two by three plus two by three zero, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, ये पॉजिटिव और निगेटिव है, ये भी ज़ीरो और ये भी हमारा ज़ीरो। और इधर हमें क्या देखते हैं, इधर हमें वन ज़ीरो तो पहले ही मिल चुका था और ज़ीरो वन भी हमें मिल गया, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा और ये पूरी लाइन जो है हमारी पॉजिटिव हो गई है। सो, अब हमारा फेज फर्स्ट तो सॉल्व हो गया है, अब हमें फेज सेकंड सॉल्व करना है। सो फेज सेकंड के लिए हमने टेबल बना ली है, इसमें भी हमें बेसिक वेरिएबल का यूज़ करना होगा। बेसिक वेरिएबल ये जो ये वाले होते हैं इन्हीं को हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, एक्स वन और एक्स थ्री जो हमें फेज फर्स्ट से मिला होता है। और बट इस बार सिर्फ डिफरेंस इसमें कॉफिशिएंट और बेसिक वेरिएबल में होगा, वो भी ऐसे क्योंकि यहाँ पे हम सीजे जो है वो ओरिजिनल यूज़ करेंगे। क्योंकि यहाँ पे देखिए हमने पहले जीरो जीरो ऐड किया था, मतलब जीरो जीरो लिखा था, बट इस बार जो ये वाली वैल्यू थी minus fifteen upon two three zero zero, ये वाली वैल्यू हम इस बार लिखने जा रहे हैं एक्स वन एक्स टू इनकी जगह पे। यहाँ पे इस बार हमारा जो एक्स वन है वो हमारा हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन बाई टू, फिर एक्स टू का जो कॉफिशिएंट वो यहाँ से हम देख करके लिख रहे हैं थ्री है और एक्स थ्री है नहीं तो उसका हम ज़ीरो लिख देंगे, और एस वन और एस टू का ज़ीरो। और यहाँ से हम आर्टिफिशियल वेरिएबल को का कॉलम नहीं बनाएंगे क्योंकि आर्टिफिशियल वेरिएबल हमने सॉल्व कर लिया है, ये पूरे क्रॉस हो चुके हैं। सो कॉफिशिएंट एक्स वन और एक्स थ्री, एक्स वन का यहाँ से हमारा हो जाएगा माइनस का fifteen upon two, x three है नहीं तो ज़ीरो हो जाएगा। एक्स भी ये वाला हम उतारते हैं फाइव अपॉन फोर और थ्री अपॉन फोर।
और ये वाली जो पूरी लाइन होती है इसे हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। नाउ अब हमें सबसे पहले तो यहाँ पे डेल्टा निकाल लेते हैं, या सबसे पहले हम यहाँ पे जेड डैश को निकाल लेते हैं। जेड डैश तो हमारा यहाँ से क्लियरली, क्योंकि ये तो ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा हमारा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का पचहत्तर अपॉन एट। और इसको सॉल्व करते हैं, यानी इसमें इसकी मल्टीप्लाई करेंगे और इससे घटा देंगे तो माइनस का फिफ्टीन अपॉन टू हो जाएगा, ये तो ज़ीरो है, और इसमें से माइनस फिफ्टीन अपॉन टू जब घटाएंगे तो प्लस फिफ्टीन अपॉन टू, तो ये हो गया ज़ीरो। यहाँ पे क्या हो जाएगा minus minus plus fifteen upon four, और इसमें से जब हम माइनस थ्री करेंगे तो यहाँ से हमारा हो जाएगा थ्री बाय फोर। इसको सॉल्व कर लेंगे। फिर यहाँ पे तो ज़ीरो में मल्टीप्लाई ज़ीरो और ज़ीरो में ज़ीरो, ये हो गया ज़ीरो। फिर यहाँ से माइनस माइनस प्लस प्लस का फिफ्टीन अपॉन हो जाएगा एट, यहाँ पे भी हमारा वही हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन एट, क्योंकि जब इसकी मल्टीप्लाई ज़ीरो से होगी वो तो ज़ीरो हो जाएगा। ये वाली पूरी लाइन हमारी हो गई है पॉजिटिव, और इस टाइप के क्वेश्चन को हमें तभी तक सॉल्व करना है जब तक ये लाइन हमारी पॉजिटिव ना हो जाए। तो यहाँ से हम लिख लेंगे इस बार मिनिमम जो हमारा वो, सॉरी पहले तो हम यहाँ पे मैक्सिमम लिखा लिख लेते हैं, क्योंकि मैक्सिमम जेड डैश हम लेके चले थे जो कि हमारा माइनस का सेवेंटी फाइव अपॉन एट, और अगर हमें क्वेश्चन में तो मिनिमम में पूछा था स्टार्टिंग में, तो हम मिनिमम जेड ही हमें बताना है, तो वो हमारा हो जाएगा सेवेंटी फाइव अपॉन एट, क्योंकि ये हमें तब मिलेगा जब हम इसे माइनस से रिप्लेस कर देंगे। और इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे एक्स वन हमें यहाँ से मिल जाएगा five upon four, X two जो है वो हमारा ज़ीरो हो जाएगा, और एक्स थ्री जो है वो हमें मिल जाएगा थ्री अपॉन फोर। हम किसी भी क्वेश्चन को फेज मेथड से सॉल्व कर सकते हैं।